Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव बताने जा रही हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, शोषण किसे कहते हैं? उत्तर, जब एक ही पदार्थ में अधिशोषण या अवशोषण की घटनाएं साथ साथ हो उसे शोषण कहते हैं। शोषण बराबर अधिशोषण प्लस अवशोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिशोषण कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर है, अधिशोषण के दो प्रकार होते हैं। पहला भौतिक अधिशोषण, दूसरा रासायनिक अधिशोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक अधिशोषण किसे कहते हैं? जब किसी ठोस पृष्ठ पर कमजोर वान डर वाल्स बल के कारण गैस का संचयन होता है तो उसे भौतिक अधिशोषण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक अधिशोषण या रसोवशोषण किसे कहते हैं? उत्तर, जब गैस के अणु या परमाणु ठोस के पृष्ठ पर रासायनिक बंधन द्वारा जुड़े होते हैं तो उसे रासायनिक अधिशोषण या रसोवशोषण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक अधिशोषण के अभिलक्षण को लिखें। उत्तर है, भौतिक अधिशोषण के अभिलक्षण निम्नलिखित है। विशिष्टता की कमी, अधिशोषक किसी सतह पर विशिष्ट गैस के लिए प्राथमिकता नहीं दर्शाती है। वान डर वाल्स बल काफ़ी कमज़ोर होता है। दूसरा, अधिशोष्य की प्रकृति, किसी ठोस द्वारा अधिशोषित गैस की मात्रा गैस की प्रकृति पर निर्भर करती है। तीसरा, उत्क्रमणीय प्रकृति, दाब बढ़ने पर अधिक गैस अधिशोषित होती है क्योंकि इससे गैस का आयतन कम होता है और दाब घटकर गैस निकाला जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिशोषक का पृष्ठीय क्षेत्र किसे कहते हैं? उत्तर है, अधिशोषण का पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ने पर अधिशोषण की परिमाण बढ़ता है। जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक होता है वह अच्छा अधिशोषक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिशोषण की एंथैल्पी किसे कहते हैं? उत्तर है, अधिशोषण की एंथैल्पी बहुत ही कम 20 से 40 केजे प्रति मोल है, क्योंकि गैस के अणु के सतह पर दुर्बल वान डर बल के कारण आकर्षित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक बलगतिकी किसे कहते हैं? उत्तर है, रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग और वेग को प्रभावित करने वाले कारक के बारे में अध्ययन करते हैं, उसे रासायनिक बलगतिकी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिशोषण के अनुप्रयोग को लिखें। उत्तर है, अधिशोषण के निम्नलिखित अनुप्रयोग है। पहला, उच्च निर्वात उत्पन्न करने में। दूसरा, गैस मास्क का उपयोग विषैली गैसों को अधिशोषित करने में किया जाता है। तीसरा, आर्द्रता पर नियंत्रण के लिए। चौथा, विलयनों से रंगीन पदार्थ को हटाने के लिए। पांचवा, विषमांगी उत्प्रेरक में। छठा, अक्रिय गैसों को अलग करने में। सातवां, व्याधियों के उपचार में। आठवां, झाग प्लवन प्रक्रम में। नौवां, अधिशोषण सूचक में। दसवां, वर्णलेखिकीय विश्लेषण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्षारण किसे कहते हैं? उत्तर है, जब कोई धातु ऑक्सीजन और नमी के संपर्क में आने पर उस पर धातु का ऑक्साइड का परत चढ़ जाता है, उसे जंग लगना या संक्षारण कहते हैं। संक्षारण से बचने के लिए या संक्षारण को रोकने के लिए वस्तु को पेंट किया जाता है। इस तरीके से मैंने आपको केमिस्ट्री का सब्जेक्टिव कंप्लीट करा दी हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।